बीट्स क्या होती है जब दो sound waves जिनकी almost बराबर की frequency होती है वो एक साथ बन रही हो एक साथ बन रही हो तो जो intensity है जो resultant sound इन दोरों के कानट मिल रहा है जिससे superposition बढ़ गया और बढ़ रहा है संथ समय के साथ बढ़ रहा है तो जो बढ़ रहा है और जो घट रहा है जो add up और जो subtraction हो रहा है intensity का उसे हम कहते है beats sound में इस ही को हम कहते है beats तो जितने maximum आ रही है जितना minimum आ रहे है जितना maximum minimum आप सुन रहे हैं एक second उसको हम कहते हैं यह frequency है इस beat की जो अंतर है frequency का वो यह 10 से जाता नहीं होना चाहिए और जो हमारे कान में यह हीवन कान की बात कर रहा हूँ वो पर्सिस्ट करेगी सुनाई देगी यह धांस में वो 0.1 second है तो जो beat यदि frequency difference 10 के ऊपर चला गया तो आपको beat सुनाई देगी तो कितने beat होंगे आपको एक सेकंड में सुनाई दे रहे होंगे n1-n2 बेसिकली difference है frequency दो waves का n1-n2 अगर frequency मालने तो amplitude क्या हो जाएगा इस पहले वाले का amplitude दूस्ते वाले का amplitude जोड़ दीजे और maximum intensity क्या होगी maximum amplitude कितना हो सकता है यह इसका square कर लीजिए और loudness के लिए जो time interval आएंगे वह होगा 1 by n1-n2 2 by n1-n2 यह n1 और n2 आपके frequency है